तो उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री ठाकुर रघुराज सिंह का विवादित बयान सामने आया है। दो बच्चों से अधिक परिवार वाले लोगों को आरक्षण खत्म होगा। साथ ही मंगलसूत्र वाले बयान पर रघुराज सिंह ने कहा कि कांग्रेस और सपा ने हमेशा ही सत्यानाश करने का काम किया है।
इस समय मेरे साथ मौजूद हैं उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री रघुराज सिंह। सर, मैं आपसे सवाल ये पूछूंगा कि जिस तरीके से मोदी जी का नारा है 400 पार का, किस तरीके से देखते हैं Aligarh में ये नारा सफल होते हुए नजर आ रहा है?
Aligarh में नहीं, आज जितनी सीटों पर चुनाव हो रहा है 80 परसेंट में हम लोग विजयी हो रहे हैं। तो इसलिए आप Aligarh ही क्यों पूछ रहे हैं? हम 80 परसेंट पे विजयी हो रहे हैं। आदरणीय मोदी जी हमारे देश के आइकॉन हैं, हम सबके आइकॉन हैं और विश्व में आदरणीय मोदी जी का एक डंका परचम फहराया है। और हिंदुस्तान में आपने देखा होगा उन्होंने वो काम करके दिखाया जो कि 60 साल बनाम 10 साल, 10 साल में वो काम किया है जो 60 साल में काम नहीं हुए।
Aligarh में मैंने सवाल इसलिए किया कि Aligarh में कहीं ना कहीं एंटी इनकम्बेंसी देखने को मिली थी।
प्रत्याशी से थोड़ा बहुत हो सकता है, कभी-कभी होता है, लेकिन पार्टी से कोई नाराज नहीं है। तो इसलिए पार्टी को वोट जा रहा है, मोदी जी को वोट जा रहा है। हर बूथ पर आदरणीय नरेंद्र मोदी लड़ रहे हैं।
सैम पित्रोदा ने कहीं ना कहीं जो उसको लेकर जो कहा है कि जो प्रॉपर्टी है वो डिवाइड होगी, जिस तरीके मोदी जी लगातार बयान दे रहे हैं कि आपका मंगलसूत्र भी जा रहा है, इसको लेकर क्या कुछ कहना है?
देखिए, सैम पित्रोदा ने, वो उनके पिताजी के राजनीतिक गुरु थे, राहुल के राजनीतिक गुरु हैं, तो उन्होंने बिल्कुल सही कहा है। उन्होंने ये कहा है कि अगर एक रुपया है आपके पास और आपके फोर फादर्स खत्म हो गए तो 45 पैसा आपके पास जाएगा और 55 पैसा सरकार के पास जाएगा। वो सरकार के पास जो जाएगा उसमें क्या होगा, वो अल्पसंख्यकों को केवल वोट बैंक के आधारित देना चाहते हैं, चाहे वो कुछ भी करें, गलत करें, सही करें। ऐसा कानून कांग्रेस बनाती है केवल केवल वोट के खातिर। हमने समान नागरिक संहिता लागू करेंगे, समान कानून लागू होगा। दो बच्चे से ज़्यादा जो पैदा करेगा उसको कोई भी व्यवस्था सरकार की, देश की नहीं मिलेगी। ये हम लोगों ने तय किया है।
तेलंगाना में जिस तरह अमित शाह का बयान आया आरक्षण को लेकर, उस बारे में क्या कुछ कहना है?
इस बार सरकार बनेगी, सबसे पहले तेलंगाना का आरक्षण खत्म होगा, आप चिंता मत करिए।
मुस्लिम आरक्षण को लेकर, ऐसे आरक्षण को लेकर क्या कहना है?
मुस्लिम आरक्षण नहीं होना चाहिए क्योंकि एक संप्रदाय वहाँ छुआछूत नहीं है। हमारे यहाँ छुआछूत के आधारित ओबीसी और शेड्यूल कास्ट को रिजर्वेशन दिया था, ये केवल विश्व में हिंदुओं में ही है और किसी में नहीं है, इसलिए मुस्लिम को आरक्षण नहीं देना चाहिए। मैं इसका विरोधी हूँ।
ठीक है, ये थे हमारे साथ उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री रघुराज सिंह ने बाकायदा बताया कि जो मोदी जी ने नारा दिया कहीं ना कहीं पूरा होता नजर आ रहा है। साथ ही आरक्षण को लेकर भी उन्होंने खुलकर बातचीत की। मैं प्रदीप पुंडीर, India News, Aligarh.